चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि दो अलग अलग नवरात्रि हैं। भले ही दोनों में मां की शक्ति के रूप में पूजा होती है, लेकिन महत्व अलग है। आइए जानते हैं दोनों में क्या अंतर है और क्या है दोनों के व्रत का महत्व। वर्ष में 4 नवरात्रियां आती हैं। चैत्र माह में वसंत नवरात्रि, आषाढ़ माह में गुप्त नवरात्रि, आश्विन माह में शारदीय नवरात्रि और माघ माह में गुप्त नवरात्र। सभी नवरात्रियां एक दूसरे से अलग हैं। आषाढ़ और माघ माह की गुप्त नवरात्रि में 10 महाविद्याओं की पूजा होती है, जबकि चैत्र और आश्विन माह में 9 दुर्गा की पूजा होती है। चैत्र नवरात्रि को हिंदू नववर्ष भी कहते हैं, क्योंकि इसी समय ये शुरू हो जाता है। शारदीय नवरात्रि बंगाल में ये दुर्गा पूजा के नाम से मशहूर है। गृहस्थ और पारिवारिक लोगों के लिए सिर्फ चैत्र और शारदीय नवरात्रि को ही उत्तम माना गया है। दोनों में ही माता रानी के 9 स्वरूपों की पूजा की जाती है। दोनों की पूजा विधि लगभग एक है, लेकिन दोनों के व्रत पालन में अंतर है। यहाँ तक कि दोनों का महत्व भी अलग है। अश्विन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन पूरे भारत में दुर्गा पूजा मनाई जाती है। ये पर्व उत्तरी और पश्चिमी क्षेत्रों में काफी अच्छे से मनाया जाता है। ये नवरात्रि मां शक्ति के 9 रूपों दुर्गा, भद्रकाली, जगदम्बा, अन्नपूर्णा, सर्वमंगला, भैरवी, चंडिका, कलिता, भवानी, मूकाम्बिका को समर्पित होती है। ऐसा माना गया है कि 9 दिनों की लंबी लड़ाई के बाद देवी दुर्गा ने राक्षस महिषासुर का वध किया था। उसी के पावन अवसर पर ये दिन मनाया जाता है। शरद नवरात्र के बारे में एक और कहानी बताई जाती है कि भगवान राम ने रावण को युद्ध में पराजित करने के लिए देवी दुर्गा के सभी 9 रूपों की पूजा की थी। इसके बाद 10वें दिन भगवान राम ने रावण का वध किया था, जिसे हम दशहरा के रूप में मनाते हैं। चलिए जानते हैं कैसे होती है पूजा विधि, कहाँ क्या कहते हैं। चैत्र नवरात्रि चैत्र के शुक्ल पक्ष के दौरान मनाई जाती है। यह ज्यादातर उत्तरी भारत और पश्चिमी भारत में मनाई जाती है। ये त्योहार हिंदू नववर्ष की शुरुआत में होता है। मराठी लोग इसे गुड़ी पड़वा और कश्मीरी हिंदू नवरे के रूप में मनाते हैं। इतना ही नहीं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में हिंदू इसे उगादी के नाम से मनाते हैं। 9 दिन चलने वाले इस त्योहार को रामनवमी भी कहते हैं, जिसका समापन भगवान राम के जन्मदिन रामनवमी वाले दिन होता है। माना जाता है कि चैत्र नवरात्रि की साधना मानसिक रूप से लोगों को मजबूत बनाती है और आध्यात्मिक इच्छाओं को पूरा करने वाली होती है।
आइए अब जानते हैं दोनों के व्रत और महत्व में अंतर। चैत्र नवरात्रि के दौरान कठिन साधना और कठिन व्रत का महत्व है, जबकि शारदीय नवरात्रि के दौरान सात्विक साधना, नृत्य, उत्सव आदि का आयोजन किया जाता है। ये दिन शक्ति स्वरूप माता की आराधना के दिन माने गए हैं। चैत्र नवरात्रि का महत्व महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में अधिक है, जबकि शारदीय नवरात्रि का महत्व गुजरात और पश्चिम बंगाल में ज्यादा है। शारदीय नवरात्रि के दौरान बंगाल में शक्ति की आराधना स्वरूप दुर्गा पूजा पर्व मनाया जाता है। वहीं गुजरात में गरबा आदि का आयोजन किया जाता है। चैत्र नवरात्रि के अंत में राम नवमी आती है। मान्यता है कि प्रभु श्री राम का जन्म राम नवमी के दिन ही हुआ था, जबकि शारदीय नवरात्रि का अंतिम दिन महानवमी के रूप में मनाया जाता है। इसके अगले दिन विजयदशमी पर्व होता है। विजयदशमी के दिन माता दुर्गा ने महिषासुर का मर्दन किया था और प्रभु श्री राम ने रावण का वध किया था। इसलिए शारदीय नवरात्रि विशुद्ध रूप से शक्ति की आराधना के दिन माने गए हैं। मान्यता है कि चैत्र नवरात्रि की साधना आपको मानसिक रूप से मजबूत बनाती है और आध्यात्मिक इच्छाओं की पूर्ति करने वाली है। वहीं शारदीय नवरात्रि सांसारिक इच्छाओं को पूरा करने वाली मानी जाती है। चैत्र नवरात्रि में वसंत का आगमन होता, जबकि शारदीय नवरात्र में शरद ऋतु का आरंभ होता है।